सो हेलो एवरीवन, ये है Parag Milk Foods के Q2 के रिजल्ट। आगे हम यहाँ पर देखेंगे इस शेयर के रिजल्ट यहाँ पर कैसे रहे हैं। शुरुआत करेंगे यहाँ पर इस शेयर के टोटल इनकम से। ईयरली बेसिस में यहाँ पर जो इनकम है वो अराउंड 6540 लाख थी, जो क्वार्टरली बेसिस में 7893 लाख यहाँ पर हो गई है। क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर जो शेयर की इनकम है वो यहाँ पर इंक्रीज़ हुई है। टोटल एक्सपेंसेस ईयरली बेसिस में 6389 लाख थे, क्वार्टरली बेसिस में 7651 लाख यहाँ पर हो गए हैं। इनकम के साथ साथ यहाँ पर जो है शेयर के एक्सपेंस भी इंक्रीज़ हुए हैं। इस शेयर के आगे जो है total comprehensive income net profit को देख लेते हैं। Total comprehensive income yearly basis में 159 लाख था, क्वार्टरली बेसिस में 268 लाख यहाँ पर हो गया है। आगे हम इस शेयर के अर्निंग पर शेयर को भी देख लेते हैं। अर्निंग पर शेयर यहाँ पर 1 रुपये .62 पैसे था, अब जो है 2 रुपये .29 पैसे के राउंड यहाँ पर हो गया है। ओवरऑल एनालाइज करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो शेयर के रिजल्ट है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिले हैं। अब बात करते हैं इस शेयर के यहाँ पर प्राइस लेवल की, तो इस मंथ तक का मैक्सिमम टारगेट आपको जो है यहाँ पर वैसे तो 230 रुपये के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो शेयर के रिजल्ट तो वैसे बढ़िया रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से भी होल्ड करने के लिए जो ये शेयर है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल रहा है।